नमस्कार दोस्तों, I welcome you all to StudyIQ और इस वीडियो में हम लोग ये टॉपिक डिस्कस करेंगे Vietnam इंडिया के लिए इतना इंपॉर्टेंट कंट्री क्यों है। रिसेंटली नवंबर 2018 में हमारे कंट्री के प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी भी Vietnam गए थे, उस विजिट को भी एनालाइज करेंगे, क्या यहाँ पे अकॉम्प्लिश किया, कहाँ पर कुछ कमी रह गई और आने वाले टाइम में हम इंडिया Vietnam रिलेशंस में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एक बहुत ही Important टॉपिक है for your UPSC Mains General Studies paper 2 international relations. उसके अलावा यहाँ पे मैं आपको काफ़ी सारे फैक्ट्स भी बताऊंगा जो यूपीएससी 2019 के Prelims के लिए भी काफ़ी Important हो सकते हैं। So a lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin मैं आपको बता दूं कि वेरियस एग्जाम्स के पेन ड्राइव और एंड्रॉइड कोर्सेज अवेलेबल है StudyIQ.com पे। फ्लैट 60% की सेल चल रही है और ये सेल चलेगी 28 नवंबर 2018 तक। आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए और StudyIQ.com भी विजिट कर सकते हैं। सबसे पहले बेसिक्स, Vietnam. Vietnam का जो ऑफिशियल नाम है वो है सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ Vietnam. ये तीन कंट्रीज के साथ लैंड बॉर्डर शेयर करता है, ये आपको पता होना चाहिए। It is very important information. पहला देश है चाइना नॉर्थ में, उसके अलावा लाओस और कंबोडिया भी आपको मैप में भी दिखाऊंगा। अब वैसे Vietnam, अ, यूएन का पार्ट है, वर्ल्ड बैंक का पार्ट है, वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस का पार्ट है, मगर रीजनल अगर ग्रुपिंग्स की हम बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि Vietnam पार्ट है आसियान ग्रुपिंग का, association of South East Asian Nations. उसके अलावा ये एपेक का भी पार्ट है। एपेक की फुल फॉर्म है Asia Pacific Economic Corporation. India APEC का पार्ट नहीं है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। और रिसेंटली 2018 में एपेक का समिट कहाँ पे हुआ था? पपुआ न्यू गिनी में, ठीक है, ये भी आपको बताना चाहिए, आप इसको लिख सकते हैं, exam में इससे रिलेटेड सवाल भी आ सकता है। तो इसको मैप में भी एक बार निहार लेते हैं। एज you can see ये है हमारा प्यारा भारत, यहाँ से हमको जाना होगा ईस्ट की तरफ और यहाँ पर आप देखोगे एक के बाद एक आसियान देश आना शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो म्यांमार, उसके बाद थाईलैंड, फिर कंबोडिया और फिर आता है यहाँ पर Vietnam. Vietnam आप देख सकते हैं लैंड लॉक्ड बिल्कुल नहीं है, काफ़ी बड़ी इसकी कोस्ट लाइन भी है। इसकी कैपिटल है हनोई, जो आपको यहाँ पर मिलेगी। ये है Vietnam की कैपिटल। यहाँ पे जो करेंसी है वो है डोंग, ठीक है। और आप देख सकते हैं ये तीन कंट्रीज़ के साथ लैंड बॉर्डर शेयर करता है, कंबोडिया, लाओस जो अपने आप में एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, लाओस एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और फिर तीसरी कंट्री है चाइना। चाइना के साथ Vietnam का बहुत ही मैं कहूँगा ख़राब इतिहास रहा है, ऑल्दो आज के टाइम में दोनों कंट्रीज ट्रेड कर रहे हैं और कुछ हद तक अपने रिलेशंस इंप्रूव कर चुके हैं, स्पेशली पिछले 20 सालों में। एक टाइम था जब चाइना ने Vietnam पे अटैक भी किया था, मगर सरप्राइजिंगली Vietnam की छोटी सी आर्मी ने चाइना को सरप्राइज कर लिया और चाइना के लिए बहुत ही बड़ी मिलिट्री की हार थी Vietnam पे अटैक करना। खैर, आज के टाइम में I am sure अगर चाइना Vietnam पे अटैक करता है तो वो केस नहीं होगा, चाइना बहुत ही ईजिली Vietnam को हरा देगा। आप अगर Vietnam की लोकेशन देखेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा करीब है साउथ चाइना सी के। South China Sea I am sure आपको पता होगा कि आज के टाइम में एक डिस्प्यूटेड एरिया है। इस पूरे रीजन में चाइना क्लेम करता है कि उसकी टेरिटरी का हक होना चाहिए। ये पूरी टेरिटरी चाइना की है और यहाँ पर जो भी नेविगेशन होगी वो चाइना के अकॉर्डिंग होगी। मगर बहुत से देश जैसे फिलीपींस, Vietnam और कुछ हद तक यहाँ पर इंडोनेशिया भी इस बात से एग्री नहीं करते। और आज के टाइम में एक बहुत ही बड़ा डिस्प्यूट है इन सब कंट्रीज़ के बीच में कि साउथ चाइना सी का कौन सा रीजन किस कंट्री को बिलोंग करता है। एक और यहाँ पे प्रॉब्लम ये भी है कि सिंस साउथ चाइना सी में काफ़ी हाइड्रोकार्बन्स हैं, ये माना जाता है कि यहाँ पे काफ़ी ऑयल है, एक्सप्लोरेशन यहाँ पे हो सकती है, तो उस वजह से भी जो ये मैरीटाइम बाउंड्री है उसको लेकर सारी कंट्रीज़ के बीच में काफ़ी डिस्प्यूट चल रहा है। Vietnam का मेन डिस्प्यूट है चाइना के साथ साउथ चाइना सी को लेकर, क्योंकि Vietnam मानता है कि उसका जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है वो काफ़ी आगे आता है और वो बहुत से एरिया में ऑयल के लिए एक्सप्लोरेशन कर सकता है। ऑन the contrary China ये मानता है कि ये जो पूरा रीजन है यहाँ का वो Vietnam का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन नहीं है, वो टेरिटरी है चाइना की। तो रिसेंटली नवंबर 2018 को हमारे देश के प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी Vietnam गए थे और यहाँ पे काफ़ी सक्सेसफुल विजिट कंक्लूड करी। अब Vietnam में जाना कोई यहाँ पे सरप्राइज की बात नहीं है। Vietnam एक बहुत ही ज़्यादा Important country है इंडिया के लिए। आप अगर 2014 से देखें, जब से मोदी जी प्राइम मिनिस्टर बने हैं, उन्होंने इंडिया की जो लुक ईस्ट पॉलिसी थी उसको एक्ट ईस्ट बना दिया। तो एक्ट ईस्ट पॉलिसी में Vietnam का एक बहुत ही ज़्यादा Important रोल है। अब विजिट के दौरान कौन से एग्रीमेंट्स पे साइन हुआ, क्या यहाँ पे सक्सेसफुल बातें हुई, क्या बातें नहीं बन पाई, ये डिस्कस करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे प्रेसिडेंट Vietnam में कौन सी Important लोकेशंस को विजिट करने के लिए गए, ये आप देख सकते हैं। ये आपको पता होना चाहिए, exam में आपसे पूछ भी सकते हैं। Vietnam में एक बहुत ही फेमस साइट है जिसको कहा जाता है माई सोन, M Y S O N. यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वीट है by the president of India. My Son एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है नियर डा नंग इन Vietnam. ये माई सोन बेसिकली एक बहुत बड़ी साइट है जहाँ पे आपको कई सदियों पुराने एंशिएंट हिंदू टेम्पल मिलेंगे। ये जो टेम्पल्स हैं ये लॉर्ड शिवा के लिए हैं और जब 1970s में Vietnam की जंग चल रही थी अगेंस्ट यूएसए, उस वक्त यूएसए और यूएसए के एलाइज ने काफ़ी यहाँ पे बॉम्बिंग करी और उस वक्त माई सोन का जो आर्किटेक्चर है काफ़ी हद तक डैमेज हो गया। अब यहाँ पे आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि हमारे प्रेसिडेंट Vietnam में माई सोन जो एक बहुत ही एंशिएंट हिंदू टेम्पल्स की एक साइट है उसको विजिट क्यों करेंगे। देखिए, इसको कहा जाता है अपनी सॉफ्ट पावर को यूज़ करना।
इंडिया Vietnam के बहुत ही ज़्यादा पुराने कल्चरल लिंक्स हैं। ये दिखता है बहुत से आपको हिंदू टेम्पल्स, बुद्धिस्ट टेम्पल्स मिलेंगे Vietnam में। उसके अलावा आप अगर लाओस में, कंबोडिया में देखें, वहाँ भी आपको बहुत सारे टेम्पल्स मिलेंगे जिसका एक डायरेक्ट लिंक है इंडियन कल्चर से, इंडियन ट्रेडिशन से। तो यहाँ पे हम ये कोशिश कर रहे हैं कि Vietnam के लोगों को ये बताएं कि आने वाले समय में दोनों कंट्रीज़ का रिलेशन तो खैर स्ट्रांग होगा ही, मगर इतिहास में भी देखें तो दोनों कंट्रीज़ काफ़ी करीब रही हैं और ये सॉफ्ट पावर को यूज़ करना एक तरीका होता है दोनों कंट्रीज़ के बीच में गुडविल को बढ़ाने का। अब एक सेकेंड के लिए अगर हम Vietnam की बात करें तो 1970s का दौर Vietnam के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब था। यूएसए ने Vietnam पे बहुत सी बॉम्बिंग करी, सिविल वॉर की सिचुएशन आ गई थी, फिर चाइना ने भी अटैक कर दिया बाद में 1970s के एंड में। उसके बाद Vietnam को एक नई पॉलिसी चाहिए थी जिससे ये कंट्री वापस खड़ा होने की कोशिश करता। तो इस पॉलिसी का नाम था दोई मोई पॉलिसी। इसके अंडर Vietnam ने जो पुराने जो भी उनके ख़राब रिलेशंस थे उनको भूल कर उन्हीं कंट्रीज़ के साथ धीरे धीरे अपने रिलेशंस इंप्रूव करने की कोशिश करी और ट्रेड पर एम्फेसिस दिया। आज के टाइम में आप Vietnam को देखें तो काफ़ी रोबस्ट फॉरेन पॉलिसी है इनकी। इनके रिलेशंस चाइना के साथ भी हैं, ये चाइना से ट्रेड करते हैं, इवन दो इनका डिस्प्यूट चल रहा है साउथ चाइना सी में और एक इससे पहले वॉर हो चुकी है, और आज भी Vietnam के लोग चाइना को लेकर इतना कंफर्टेबल फील नहीं करते। बहुत से लोग चाइना को लेकर काफ़ी, मैं कहूँगा, कॉशियस हैं, जो भी चाइना कर रहा है साउथ चाइना सी में उसको लेकर। आप अगर चाइना के अलावा यूएसए को देखें, जिस कंट्री ने Vietnam को इतना ज़्यादा बॉम्ब किया था, अब यूएसए ने Vietnam को क्यों बॉम्ब किया था उस पर आपको एक अलग से वीडियो मिल जाएगी StudyIQ डॉट कॉम पे यूएस Vietnam वॉर के नाम से, तो वो आप देख सकते हैं, वहाँ पे आपको हिस्ट्री पता लग जाएगी। तो इवन दो यूएसए ने Vietnam को इतना डैमेज किया, आज के टाइम में Vietnam के यूएसए के साथ भी रिलेशंस हैं। उस सब के अलावा Vietnam के इंडिया के साथ काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिलेशंस बन रहे हैं और इसमें खैर इंडिया तो अपनी तरफ से कदम बढ़ा ही रहा है। Vietnam को आप देखेंगे तो वो भी जानते हैं कि रीजन में अगर स्टेबिलिटी कायम करनी है, अगर उनको अपनी सिक्योरिटी को एश्योर करना है, तो चाइना का एक काउंटरवेट उनको चाहिए जो इंडिया के रूप में उनके पास अवेलेबल है। तो जो रिसेंट विजिट हुई है नवंबर 2018 में इंडिया के प्रेसिडेंट की टू Vietnam, उसमें टोटल चार एग्रीमेंट साइन किए गए हैं। वैसे आप देखें तो ये एग्रीमेंट्स अपने आप में कोई ज़्यादा स्पेशल नहीं है। आप देख सकते हैं एक एमओयू है between Vietnam's Ministry of Information and Communications and India's Ministry of Communications on cooperation in the field of communications. उसके अलावा बिजनेस पे बात करी गई है, जो कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके बीच में कोऑपरेशन की बात की गई है। तो यहाँ पे आपको जो एग्रीमेंट है वहाँ पे कुछ खास नहीं मिलेगा। हाँ, आप अगर वैसे इनको एक बहुत ही purely academic point of view से देखें तो आप इनको याद रख सकते हैं अगर आपका इंटरनेशनल रिलेशंस ऑप्शन है वो।
अगर आपका इंटरनेशनल रिलेशंस ऑप्शनल सब्जेक्ट है यूपीएससी मेंस में, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। मगर आप अगर देखें तो एक इशू था जिस पर सबकी नज़र थी, वो इशू यहाँ पे सक्सेसफुली आगे नहीं बढ़ पाया। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि वो इशू रुक गया है, मगर यहाँ पे उस पर ज़्यादा तरक्की नहीं हुई। क्या था कि जब कोविंद जी Vietnam गए तो उम्मीद की जा रही थी कि इंडिया जो अपना लाइन ऑफ क्रेडिट है Vietnam के लिए वो 100 मिलियन डॉलर से 500 मिलियन डॉलर कर देगा डिफेंस इक्विपमेंट के लिए। लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है देखो, अगर कोई देश किसी और देश को मान लो 100 मिलियन डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट देता है और वहाँ पे कहता है कि ये line of credit defence equipment के लिए है, तो इसका मतलब ये है कि जिस कंट्री को लाइन ऑफ क्रेडिट दिया जा रहा है वो उधार के पैसे से उस कंट्री से डिफेंस का इक्विपमेंट खरीद सकता है। यहाँ पर इंटरेस्ट रेट बहुत ही ज़्यादा कम होता है, बिल्कुल मिनिस्क्यूल होता है, और जो रीपेमेंट की टर्म्स होती हैं वो भी बहुत ज़्यादा फेवरेबल होती है। जिस कंट्री ने यहाँ पे लाइन ऑफ क्रेडिट लिया है वो बहुत ही आराम से पाँच छः साल बाद पेमेंट इसकी शुरू कर सकते हैं। ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं ये फ्री का पैसा ही होता है। तो इंडिया यहाँ पे Vietnam के साथ अपने रिलेशंस को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो लाइन ऑफ क्रेडिट 100 मिलियन का था डिफेंस इक्विपमेंट का, उसको 500 मिलियन करना चाहता था। मतलब कि हम Vietnam को पैसा देना चाहते थे। Vietnam ने यहाँ पे अभी के लिए अप्रूवल इसको दी नहीं है। उन्होंने बहुत ही पोलाइटली कह दिया है कि फॉर द टाइम बीइंग हम इसके बारे में सोचेंगे। अब Vietnam इसके बारे में क्यों सोचना चाहता है? क्योंकि देखो Vietnam का आप अगर स्ट्रक्चर देखें तो वो आज भी काफ़ी सोशलिस्ट है, काफ़ी समाजवादी है, और वो लोग फिस्कल कंजर्वेशन पे काफ़ी ध्यान रखते हैं। मतलब कि देश पर जो डेट है वो बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो Vietnam doesn't want its public debt to exceed 65% of its GDP and its foreign debt 50% of the same. तो सिंस Vietnam अपना जो डेट है इसको ज़रा बढ़ाना नहीं चाहता, ये उन्होंने रीज़न दिया है फॉर द टाइम बीइंग कि वो इंडिया से 500 मिलियन का लाइन ऑफ क्रेडिट अभी के लिए नहीं ले रहे। अब इसमें कुछ स्पेकुलेशन ये भी है कि Vietnam चाइना को बहुत ज़्यादा गुस्सा नहीं दिलाना चाहता और वो चाहते हैं कि इंडिया के साथ उनके रिलेशंस तो रहे, मगर साथ ही साथ वो किसी कंट्री के साथ बहुत ज़्यादा टिल्ट होते हुए या बहुत ज़्यादा अलाइंड होते हुए भी ना दिखें। ये स्पेकुलेशन है, हम इसके बारे में कुछ प्रॉपर तरीके से कह नहीं सकते, मगर बहुत अजीब ज़रूर है कि हम किसी को पैसे देने की कोशिश करें और वो कंट्री कहे कि हम इसके बारे में अभी सोचेंगे। तो लाइन ऑफ क्रेडिट वाली बात आगे इतनी बड़ी नहीं, मगर उसके अलावा दोनों कंट्रीज़ ने एग्री किया कि वो साउथ चाइना सी में ऑयल एक्सप्लोरेशन जो है उसको जारी रखेंगे। इवन दो चाइना ने Vietnam को काफ़ी धमकियाँ दी है, इंडिया की जो ओएनजीसी है उनको भी काफ़ी बार वार्निंग दी है कि आप डिस्प्यूटेड एरिया में हाइड्रोकार्बन की आप यहाँ पे जो एक्सप्लोरेशन कर रहे हैं ये गलत है, मगर इंडिया ने यहाँ पे ये बात सुनी नहीं है। इंडिया मानता है कि Vietnam का exclusive economic zone South China Sea में भी एग्जिस्ट करता है और काफ़ी सारे ब्लॉक हैं जो इंडिया ने ले रखे हैं, ओएनजीसी ने ले रखे हैं Vietnam की गवर्नमेंट से और Vietnam की एक कंपनी से, Vietnam की जो एक पब्लिक ओन्ड कंपनी है, जो सरकारी कंपनी है, उनके साथ मिलकर वो साउथ चाइना सी में हाइड्रोकार्बन्स की एक्सप्लोरेशन कर रहे हैं। क्या अभी के लिए कोई यहाँ पर ख़ास तेल का कुआँ मिला है? नहीं, अभी के लिए कम से कम हमने I think दो ब्लॉक्स पूरे छान मारे हैं, कुछ वहाँ पे खास चीज़ नहीं मिली, ना ऑयल मिला ना नेचुरल गैस मिली, तो मगर खोज जारी है। इंटरेस्टिंग तब होगा जब यहाँ पे ऑयल मिल जाता है, नेचुरल गैस मिल जाती है, उसको लेकर फिर चाइना की प्रतिक्रिया क्या होगी? क्या तब भी हम दृढ़ निश्चय से डटे रहेंगे और कहते हैं कि नहीं हम यहाँ पे इसको अब एक्सट्रैक्ट भी करेंगे? वो देखना होगा कि इवेंचुअली वहाँ पर किस तरीके से दोनों कंट्रीज़ डिसीजन लेती है। उसके अलावा अगर हम Vietnam की एक और इम्पोर्टेंस देखें तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कनेक्टिविटी के लिए। इंडिया आपको पता है आज के टाइम में एक ट्राइलेटरल हाईवे पे काम कर रहा है जो इंडिया से म्यांमार से थाईलैंड तक जाएगा। अब ऑलरेडी आपको पता है कि Vietnam का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कुछ हद तक इम्प्रूव कर चुका है पिछले 20 सालों में, क्योंकि उससे पहले तो काफ़ी हद तक बॉम्बिंग ही हो रही थी वहाँ पे, मगर 20 सालों में उन्होंने यहाँ पे काफ़ी सड़कें बनाई हैं। तो अभी उम्मीद ये है कि एक बार जब इंडिया म्यांमार थाईलैंड का जो ट्राइलेटरल हाईवे है ये कंप्लीट हो जाता है तो इस हाईवे को एक्सटेंड करके हम यहाँ पर Vietnam को भी इसमें लिंक कर सकते हैं। उससे काफ़ी अच्छा होगा, दोनों कंट्रीज ट्रेड कर पाएंगी और ऑल टुगेदर ये एक बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल इनिशिएटिव होगा फॉर एवरीवन। ऑफ कोर्स यहाँ पे लाओस या कैम्बोडिया को भी हमको साथ में लेना होगा। और इस सब के अलावा देखो डिफेंस को लेकर भी दोनों कंट्रीज़ धीरे धीरे आगे बढ़ रही है। I am sure पिछले पाँच छः साल हो गए, अब काफ़ी टाइम हो गया, आपने ये न्यूज़ सुनी होगी कि इंडिया ब्रह्मोस बेचेगा Vietnam को। तो ये डील आगे बढ़ नहीं रही है, वही की वही अभी रुकी हुई है। Vietnam ने इस पर कोई अभी तक डिसीजन लिया नहीं है, मगर फ्यूचर में काफ़ी पोटेंशियल है इंडिया और Vietnam के बीच में डिफेंस डील्स का। अब जैसे ही हमारे प्रेसिडेंट Vietnam की विजिट को कंप्लीट करके वापस इंडिया गए, तो प्रेसिडेंट के बाद हमारे जो आर्मी चीफ हैं उसके बाद वो Vietnam गए। हम अगर डिफेंस की बात करें तो इंडिया ने Vietnam को काफ़ी कुछ ऑफर कर रखा है। इंडिया ने ऑफर किया है Vietnam को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल, उसके अलावा Akash surface to air missile defence system भी हमने ऑफर कर रखा है Vietnam को।
उस सब के अलावा जो Vietnam के पास सुखोई तीस फाइटर जेट है, जो इन्होंने रशिया से लिए हैं तो इनके पायलट्स को इंडिया ट्रेन भी करता है और इनके पास जो सबमरीन्स है, वहाँ पर भी इंडिया इनको ट्रेनिंग देता है। तो डिफेंस के मामले में दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस काफ़ी रोबस्ट हैं और रिसेंटली आपको पता होगा कि 2018 के मई महीने में इंडिया और Vietnam ने पहली नेवल एक्सरसाइज भी कंक्लूड करी थी और इंटरेस्टिंग बात ये थी कि ये naval exercise South China Sea में की गई थी। तो अभी के लिए जो भी डेवलपमेंट्स हुई हैं और Vietnam इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, ये हमने डिस्कस किया इस वीडियो में। Thanks for listening and as always God bless you all.